तो guys sixty seven senior national kabaddi championship का डे वन अब खत्म हो चुका है एंड हमें मेंस के बारह मैचेस और वुमेन्स के आठ मैचेस देखने को मिलने वाले थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें मेंस के सिर्फ नौ मैचेस और वुमेन्स के सिर्फ छः मैचेस देखने को मिले। तो मेंस का जो तीन मैचेस बचा वो हमें आज देखने को मिलेगा एंड वुमेन्स का जो दो मैच बचा वो अब हमें आज देखने को मिलेगा। लेकिन उसके अलावा जितने भी मैचेस हुए वो सबका इस वीडियो में मैं आपको रिजल्ट बताने वाला हूं। तो ये वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, तो आप क्या कीजिए बस शुरू से लेके अंत तक इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सीनियर नेशनल के one of the favourite team services का पूरा का पूरा स्क्वाड दिखा देता हूं, जो आप अभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। तो सर्विसेज के कैप्टन हमें रोहित कुमार देखने को मिल रहे हैं, उसके बाद Naveen Kumar, नितिन तोमर, सुरजीत सिंह, नितेश कुमार, संदीप कंडोला। अब आप में से जो लोग भी संदीप कंडोला को नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, संदीप कंडोला तेलुगु टाइटंस के लिए पास्ट सीजन में खेल चुके हैं और बहुत ही कमाल का खेले थे। लेकिन मतलब ये एंकल होल्ड के आप कह सकते हो one of the best player है जिनका एंकल होल्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। लेकिन उसके बाद इन पे बैन लग गया था किसी रीज़न के कारण जो मैं आपको अभी नहीं बता सकता। सो, उसके कारण बहुत सीजन तक इन्होंने प्रो कबड्डी मिस किया, बट फाइनली ये सीनियर नेशनल में आ चुके हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली ये हमें इस बार ऑक्शन में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। उसके बाद आपको महेंद्र सिंह, सौरभ गुलिया, सोमवीर, सचिन नरवाल, अजीत और साहिल देखने को मिल रहे होंगे। तो ये सारे प्लेयर सर्विसेज की टीम में है। तो मैंने आपको बता दिया because ये one of the favourite team है, because इस टीम में रोहित कुमार, Naveen Kumar, नितिन तोमर, संदीप कंडोला और नितेश कुमार जैसे बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, तो मैंने आपको बता दिया। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं रिजल्ट्स के बारे में। तो पहले हम बात करते हैं मेंस के रिजल्ट के बारे में। तो मेंस का पहला मैच हमें देखने को मिला राजस्थान वर्सेस वेस्ट बंगाल के बीच और इस मैच का फाइनल स्कोर था राजस्थान सत्तावन और वेस्ट बंगाल ग्यारह। और हम सबको पता है राजस्थान में दीपक निवास हुड्डा है, सो डेफिनेटली राजस्थान के ज़्यादा चांसेस थे एंड इस मैच को राजस्थान ने आराम से वन साइडेड मैच में जीत लिया छियालीस पॉइंट गैप से। उसके बाद गाइज मैच नंबर टू हमें नहीं देखने को मिला, जैसे मैंने आपको बताया तीन मैचेस पोस्टपोन्ड है, वो हमें आज देखने को मिलेंगे। इसके बाद हमें देखने को मिला मैच नंबर थ्री जो था गुजरात वर्सेस झारखंड के बीच एंड इस मैच को गुजरात ने आप कह सकते हो वन साइडेड जीत लिया उनतीस पॉइंट से। इस मैच का फाइनल रिजल्ट था गुजरात उनतीस और झारखंड दस। इसके बाद हमें देखने को मिला सर्विसेज वर्सेस केरला के बीच मुकाबला। इस मैच में आप कह सकते हो Naveen Kumar थे और सागर कृष्णा थे केरला की तरफ से। इस मैच का फाइनल रिजल्ट था सर्विसेज इक्यावन और केरला तैंतीस और इस मैच में हमारे Naveen Kumar ने सोलह पॉइंट लिए, मतलब उनका फॉर्म अभी भी कमाल का चल रहा है। इसके बाद मैच नंबर फाइव हमें देखने को मिला महाराष्ट्र वर्सेस जम्मू एंड कश्मीर के बीच।
जिस मैच को महाराष्ट्र ने तेईस पॉइंट से जीत लिया। इस मैच का फाइनल स्कोर था महाराष्ट्र सैंतालीस और जम्मू एंड कश्मीर चौबीस। इस मैच के जो बेस्ट रेडर थे वो थे पंकज मोहिते। इसके बाद हमें देखने को मिला मैच नंबर सिक्स जो कुछ ज़्यादा ही शॉकिंग था, जो था हरियाणा वर्सेस तमिलनाडु के बीच। और हरियाणा की तरफ से संदीप नरवाल, Pardeep Narwal जैसे प्लेयर थे, लेकिन फिर भी इस मैच को तमिलनाडु ने छह पॉइंट से जीत लिया। इस मैच का फाइनल स्कोर था हरियाणा इकतीस और तमिलनाडु सैंतीस और Pardeep Narwal के होने के बावजूद भी तमिलनाडु ने इस मैच को जीत लिया। इसके बारे में देखने को मिला मैच नंबर सेवन जो था उत्तर प्रदेश वर्सेस विदर्भा के बीच। उत्तर प्रदेश की तरफ से Rahul Chaudhary थे। सो डेफिनेटली इस मैच में पलड़ा उत्तर प्रदेश का भारी था और उत्तर प्रदेश ने इस मैच को चालीस पॉइंट से जीत लिया। इस मैच का फाइनल स्कोर था उत्तर प्रदेश पचपन और विदर्भा पंद्रह। इसके बारे में देखने को मिला मैच नंबर एट जो था कर्नाटक वर्सेस मध्य प्रदेश के बीच। इस मैच को सुगेश हेगड़े की टीम कर्नाटका ने जीत लिया पंद्रह पॉइंट से। इस मैच का फाइनल स्कोर था कर्नाटका बयालीस और मध्य प्रदेश सत्ताईस। इसके बारे में देखने को मिला मैच नंबर नाइन जो था उत्तरांचल वर्सेस ओडिशा के बीच, जिस मैच को उत्तरांचल ने जीत लिया बाईस पॉइंट से। इस मैच का फाइनल रिजल्ट था उत्तरांचल पैंतालीस और ओडिशा तेईस। इसके बारे में देखने को मिला मैच नंबर इलेवन, मतलब मैच नंबर टेन हमें नहीं देखने को मिला, जो दूसरा मैच था जो पोस्टपोन्ड हो गया। मैच नंबर इलेवन था हिमाचल प्रदेश वर्सेस मणिपुर के बीच, मतलब Ajay Thakur की टीम हिमाचल प्रदेश वर्सेस मणिपुर के बीच, और इस मैच को हिमाचल प्रदेश ने जीत लिया उनतीस पॉइंट से। इस मैच का फाइनल स्कोर था बावन और तेईस। इसके बारे में मैच नंबर बारह नहीं देखने को मिला, जो हमें आज देखने को मिलेगा, जो पोस्टपोन्ड हो गया। तो अब हम बात कर लेते हैं वुमेन्स मैचेस के रिजल्ट के बारे में। तो वुमेन्स का पहला मैच था राजस्थान वर्सेस कर्नाटका के बीच, जिस मैच को राजस्थान ने जीत लिया। इस मैच का फाइनल स्कोर था राजस्थान उनचास और कर्नाटका बारह। Then हमें देखने को मिला मैच नंबर टू जो था दिल्ली वर्सेस मध्य प्रदेश के बीच, जिस मैच को दिल्ली ने अठारह पॉइंट से जीत लिया। इस मैच का फाइनल स्कोर था दिल्ली तैंतीस और मध्य प्रदेश पंद्रह। इसके बारे में देखने को मिला मैच नंबर थ्री जो था पंजाब वर्सेस केरला के बीच, इस मैच का फाइनल स्कोर था पंजाब तीस और केरला बीस। इसके बारे में देखने को मिला मैच नंबर फोर जो था इंडियन रेलवेज वर्सेस महाराष्ट्र के बीच, जिस मैच को इंडियन रेलवेज ने एक पॉइंट से जीत लिया, मतलब आप कह सकते हो मैच कमाल का था। इसके बारे में मैच देखने को मिला नंबर फाइव जो था हरियाणा वर्सेस गुजरात के बीच, इस मैच को जीत लिया आ, हरियाणा ने चौवन तेईस के पॉइंट स्कोर से। Then हमें देखने को मिला मैच नंबर सेवन, मतलब मैच नंबर सिक्स नहीं हुआ, जो पहला मैच था जो पोस्टपोन्ड हुआ। मैच नंबर सेवन था हिमाचल प्रदेश वर्सेस पौंडीचेरी के बीच और इस मैच को साठ पॉइंट से हिमाचल प्रदेश ने जीत लिया। इस मैच का फाइनल स्कोर था हिमाचल प्रदेश सत्तर और पौंडीचेरी दस और मैच नंबर एट हो गया पोस्टपोन्ड। तो ये दोनों मैच इधर से पोस्टपोन्ड हुए थे। तो ये सब मैचेस हमें आज देखने को मिलेंगे। एंड अगर आपको अभी तक शेड्यूल नहीं पता तो लास्ट वीडियो चेक करो, वहां पे मैंने आपको सब कुछ बताया, जाके चेक कर लो, आपको पता चल जाएगा आज कौन से मैचेस हैं। एंड अगर आपको मैचेस लाइव देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने चैनल का लिंक दे रखा है, आप वहां से जाके लाइव देख सकते हो। आप सब पूछ रहे थे तो डिस्क्रिप्शन चेक करो, वहां पे चैनल का लिंक है, या फिर मैं आपको कमेंट सेक्शन में भी एक बार पिन करके वहां पे डाल दूंगा, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हो। और अभी के लिए बस यही थे वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए कैसे लगी आपको वीडियो। अच्छी लगी लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को बजाइए ताकि हम जैसे अगली कबड्डी वाली वीडियो बना सकें नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। और आपको कुछ नहीं करना, बस अगली वीडियो के लिए वेट करना है।